अगर आप चिकन कलेजी खाने के शौकीन हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली चिकन कलेजी बनाने का एकदम नया डिफरेंट तरीका। इतना डिलीशियस, इतना ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होता है ना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ बिना भूख के भी आप दो रोटी ज़्यादा खा जाएंगे।
तो हेलो my lovely friends, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो एकदम नए डिफरेंट तरीके से सुपर डुपर टेस्टी चिकन कलेजी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम चिकन कलेजी लिया है। इसे मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। चिकन कलेजी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा करके ले सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चिकन कलेजी को उबालेंगे 2 मिनट तक। इसके लिए मैंने गैस पर एक बर्तन में 2 गिलास पानी चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक और साथ ही में डाल देंगे चिकन कलेजी। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इस तरीके से इसे बीच-बीच में चलाते हुए हम 2 मिनट तक उबालेंगे। तो चिकन कलेजी को पानी से मैंने पहले अच्छे से 2 से 3 बार धो लिया था। उसके बाद मैंने देखिए इस तरीके से इसे गरम-गरम पानी में डाला है। तो जब आप चिकन कलेजी को हाई फ्लेम पर 2 मिनट तक उबाल लेंगे ना फ्रेंड्स, तो जो भी इसकी गंदगी होती है या फिर इसका जो स्मेल होता है पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। और आप देख सकते हैं इसमें जो भी गंदगी है पूरा ऊपर आ गया है, है ना, और इसका स्मेल तो पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। तो 2 मिनट मैंने इसे उबाल लिया है। गैस का फ्लेम बंद करके इसे एक जाली वाले बर्तन में छान लेंगे और इसको नॉर्मल पानी से धो लेंगे, जिससे कि जो भी इसका ऊपर का कचरा हो वो नीचे चला जाए, झड़ जाए। अब इसे क्या करते हैं, 2 मिनट इसी तरीके से छोड़ देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। तब तक फटाफट इसके लिए हम मसाला बना लेते हैं। तो इधर गैस पर मैंने एक पैन चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। पैन बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून धनिया, हाफ टी स्पून सौंफ। सौंफ इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर लेकर आता है। 6 से 7 काली मिर्च के दाने डाल देंगे, 2 छोटी इलायची या हरी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 2 लौंग डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे 1 तेज़पत्ता छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ करके और हाफ टी स्पून पपी सीड्स यानी कि खसखस या पोस्ता दाना भी इसको बोलते हैं। अब इन खड़े मसालों को हम 1 मिनट तक लो फ्लेम पर भून लेंगे इस तरीके से लगातार चलाते हुए। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। जैसे ही खड़े मसाले क्रिस्प हो जाएंगे और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, वैसे ही हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि खड़े मसालों का कलर नहीं चेंज करना है। बस इसमें एक हल्का सा सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगे वैसे ही हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, 1 मिनट तक मैंने इसे भून लिया है लगातार चलाते हुए और इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक फटाफट हम क्या करते हैं, चिकन कलेजी को भी कट कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है। तो इस तरीके से देखिए इसको छोटे-छोटे पीसेज में हम कट करेंगे। आप चाहें तो इसे साबुत भी रख सकते हैं, पर इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेज में इसे कट कर देने से ना इसमें जो मिर्च मसालों का फ्लेवर है पूरा चिकन कलेजी के अंदर तक चला जाता है और बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट होता है, मतलब बहुत ही अमेजिंग बनकर तैयार होता है। तो आप चाहें तो इस तरीके से जैसे मैं कट कर रही हूँ ऐसे छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लीजिए, या फिर साबुत भी रख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसे सिर्फ 2 टुकड़ों में भी कट करके ले सकते हैं।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे चिकन कलेजी को कट कर लिया है और सारे पीसेस मैंने देखिए एक बराबर रखे हैं, मतलब कोई छोटा बड़ा नहीं है। अभी इसे साइड में रखते हैं और फटाफट हम क्या करते हैं, मसालों को कूट लेते हैं, क्योंकि मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो मैं सभी मसालों को खलबट्टे में ऐड कर ली हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से क्रश कर लेंगे। तो मसाले हमारे जब भुन जाते हैं ना तो बहुत ही अच्छे से क्रिस्प हो जाते हैं, क्रंची हो जाते हैं। और जब हम खलबट्टे में डाल करके इनको कूटते हैं ना तो फटाफट से कूट जाते हैं। ये देखिए, तो इसे हमें देखिए बिल्कुल इसी तरीके से दरदरा कूटना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। देखिए, अगर आपके पास खलबट्टा नहीं है तो इसे मिक्सर जार में डाल करके भी दरदरा पीस सकते हैं। तो चिकन कलेजी के टेस्ट को बढ़ाने के लिए हमारा बहुत ही स्पेशल मसाला बन के रेडी है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं cooking के प्रोसेस में। वापस गैस पर वही पैन रख देंगे जिसमें हमने मसालों को भूना था और इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। अगर आपको तेल यहाँ पे कम लगे तो थोड़ा सा तेल बढ़ा सकते हैं। मैं इसको एकदम हेल्दी तरीके से बना रही हूँ, इसलिए तेल का इस्तेमाल इसमें कम कर रही हूँ। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जीरा। जीरा जैसे ही हल्का सा भुन जाएगा फिर इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। प्याज को फ्राई करते समय बार बार चलाते रहिएगा जिससे कि प्याज हमारा चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, है ना। तो इससे ज़्यादा प्याज को हमें डार्क नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन इस तरीके से क्रश करके। तो मैंने यहाँ पे तीन छीली हुई लहसुन की कलियाँ लिया है, आधा इंच अदरक। इन सभी को मैं कद्दूकस करके ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें अदरक लहसुन को कूट करके भी डाल सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पर इसे दो मिनट तक भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो दो मिनट हो गए मुझे अदरक लहसुन और हरी मिर्च को भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे चिकन कलेजी जिसको हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर रखा था। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर चिकन कलेजी को दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से चिकन कलेजी को फ्राई करके बनाने से ना इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, क्योंकि चिकन कलेजी में एक बढ़िया सा सौंधा सौंधा फ्लेवर आ जाता है फ्राई कर देने से, जो इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो यहाँ पे दो मिनट हो गए मुझे चिकन कलेजी को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं इस पर हल्का हल्का गोल्डन लेयर आ गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कूटा हुआ मसाला जिसको हमने कूट कर कर रखा था। साथ ही में डाल देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। ये तीखी वाली मिर्ची नहीं है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है जो तीखा कम होता है और कलर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इस तरीके से बार बार चलाते हुए मसालों को एक मिनट तक भून लेंगे।
तो एक मिनट मैंने मसालों को भून लिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं और इसमें से इस टाइम बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सर जार में डाल करके पेस्ट बना लिया है। प्लेट में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके 12 से 15 मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में इस तरीके से ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि ये चारों तरफ से अच्छे से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए पकाएंगे और फिर से ढक देंगे।
फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए ना तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो 12 से 15 मिनट हो गए मुझे चिकन कलेजी को पकाते हुए लो फ्लेम पर और आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी से कुक हो गई है। चलिए इसको और थोड़ा सा टेस्टी बनाते हैं, थोड़ा सा और इसके फ्लेवर को बढ़ाते हैं। इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून चिकन मसाला पाउडर और थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब इन दोनों को अच्छे से चिकन कलेजी में मिक्स कर लेंगे और ढक करके दो मिनट तक और पकाएंगे। तो इस तरीके से हरा धनिया का जो फ्लेवर है ना, पूरा चिकन कलेजी के अंदर तक चला जाता है, जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। दो मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए, वाओ, अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से या फिर एज ए स्टार्टर भी इसे सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो इस तरीके से चिकन कलेजी एक बार बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है ये खाने में, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। एक बार इस तरीके से आप चिकन कलेजी बनाकर खा लेंगे ना, सारे पुराने तरीके भूल करके हर बार आप चिकन कलेजी ऐसे ही बनाएंगे, क्योंकि इसका स्वाद भूल ना पाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.